चटपटी और मसालेदार खबरों के लिए सब्सक्राइब करें और बेल का आइकन दबाईए और हार एक न्यूज सबसे पहले पाईए अजय देवगन की Most Wanted फिल्म बादसाफ पिछले सुगरबार को ही पूरे भारत के सिनेवा घरों में एक सातर रिलीज हुई पहले दिन से ही इस फिल्म ने बॉक्स ओफिस पर धमाल मचाना सुरू कर दिया था इस फिल्म में अजय देवगन के साथ साथ इमरान हासमी लेने अडिसुजा इसा गुपता बिद्द चमबाल और संजे मिस्रा मुक भुंका में नजर आ रहे हैं फिल्म के बॉक्स ओफिस कलेक्शन को लेके फैंस भी काफी उतसाही थे और बाते करें चार दिन की कलेक्शन की तो इस फिल्म ने करीब 50 कडूर का आकरा पार कर लिया है जी हाँ ट्रेड एनलास्टिक तरन और दस ने फिल्म के बॉक्स ओफिस कलेक्शन की जानकारी सोसल मीडिया पर शेर की है बॉक्स ओफिस कलेक्शन शेर करते ही दर्सकों में काफी साधा और साहत बढ़ गई है कि फिल्म ने 50 कडूर का कलेक्शन पार कर लिया तरन के मुतावित फिल्म ने सुकर बार को करीब 12.26 कडूर का बिजनस किया तो वहीं सैनी बार को 15.60 कडूर का बिजनस किया तो रवी बार को या बिजनस थोड़ा सा घट गया 15.10 कडूर को कारूबार किया और सोम बार को यानि कल 6.82 कडूर का कारूबार किया इस तरीके से टोटल चार दिन का बॉक्स ओफिस करेक्शन करीब पचास कडों से उपर का रहा तरन्ने इस टूट को आप नीचे भी देख सकते हैं आपको बता दे कि इस फिल्म का निर्देशा मिलन लूथिया ने किया इससे पहले वो संज, अजय दिवगन के साथ कच्चे धागे और वन सफोन इंटाइम जैसे मिल में कर चुके हैं बात करें बात साहो की तो इसकी कहानी 1975 के आपात कालिन के इर्दगिर घूमती नजर आती है बात साहो की रिब्यू की बात करें तो फिल्म से उच्छे के मताफि काफी लंबे के समय के बाद एक ऐसी फिल्म आई है जिसमें मिर्च मसाला के साथ एक्शन तड़का भी भरपूर है